आकाश्वानी भोपाल से प्रस्तुद हैं प्रादेशिक समाचार नमस्कार समाचारों के साथ मैं पूर्वा तरवेदी पहले मुख्य समाचार लोगसभा चुनाव में देश के छटे और प्रदेश के तीसरी चरण की प्रचार का आज आखरी दिन बारा मही को होगा मतदान प्रदेश में भोपाल, गौालियर, गुना सहथ, आठ सीटों पर भाजपा कॉंग्रिस समेत विबिन दल प्रचार में आज जोकेंगे ताकत, प्रशासनिक इस्तर पर मतदान की तैयारियां पूरी, प्रदेश के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी आज भिंड और मुरेना में करेंगे समिक्षा, और IPL क्रिकेट के दूसरी कौलिफायर में आज डैली कैपिटिल्स क मुकाबला चैन्नी सुपर किंग से होगा, अब समचार विस्तार से, लोकसभा चुनाव के देश के छट्या और प्रदेश के तीसरी चरण का प्रचार आज शाम समाप्त हो जाएगा, इस चरण में साथ राज्यों के 69 लोकसभा शेत्रों में 12 माई को वोट डाली जाएंगी इन में प्रदेश की आठ लोकसभा सीटें, मुरेना, भिंड, गौालियर, गुना, सागर, विदीशा, भोपाल और राजगर शामिल हैं, इस चरण के लिए प्रदेश में चुनाव प्रचार चरम पर है, दोनों प्रमुक दलों, भाजपा और कॉंग्रिस सहित, विभिन्य दलों के नेता प्रदेश में अलग-अलग जगों पर चुनाव प्रचार कर रहे हैं, कॉंग्रिस सद्धक्ष राहुल गांधी ने कल सागर के बीना में चुनावी सभा की, वही रक्षा मंदरी निर्मला सीता रमन ने भोपाल में विभिन्य कारिक्रमों में शिर्कत की, मैदान में हैं। मुरेना से हमारे समवादाता ने बता है कि राजिस्थान के उपर मुख्य मंतरी सचन पालेट आज मुरेना में कॉंग्रिस प्रत्याशी के समर्थन में सभा करेंगे। वहीं गौलियर में भाजबा प्रदेश अध्यक्ष राकेश सी हीं। आज पार्टी प्रत्याशी विवेक शेजवलकर के समर्थन में रोड शो करेंगे। प्रदेश में जिन आठ लोग सभाशेत्रों के जिलों में मतदान होना है वहां प्रशासनिक इस्तर पर तैयारियां पूरी कर ली गई है। ग्वालियर से हमारे समवादाता ने बताया कि आम निर्वाचन के लिए जिले में मतदान निश्पक्ष शांती पून रूप से संपन कराने के लिए सुरक्षा के पुखता प्रबंध किये गए हैं। सभी मतदान केंदर की सुरक्षा के लिए पर्याप्त पुलिस बल लगाया गया है। समिक्षा करेंगे। इससे पहले कल श्रीकांता राव और श्री जैन ने राजगण और भूपाल में भी निर्वाचन की तयारियों की समिक्षा की। मुख्य निर्वाचन पता अधिकारी ने राजगर्ण में निर्वाचन कारी में लगे सभी अधिकारियों एवं कर्मिचारियों को पर्याप्त सुविधा मुहिया कराये जाने के निर्देश दिये श्रीकांदा राव ने कहा कि बॉर्डर एरिया चेक्पोस्ट नाको पर कड़ी निगरानी रखी जाए उन्होंने सीवजल एपर प्राप्त शिकायतों का तौरित निर्वाचन की जाने के निर्देश दिये वहीं भोपाल में आयुजित बैठक में जिला निर्वाचन अधिकारी सुदाम खाड़े और भोपाल डियाई जी इर्शाद वली शामिल हुए शिपुरी मतदान में मतदान दल के सदस्यों की ठहरनी की विवस्ता साथ इस्थानों पर की गई है इस दौरान उन्हें जरूरी सभी सुदाएं भी मुहया कराई जाएंगी शिपुर में जिला निर्वाचन अधिकारी और पुलिस अधिक्षक ने बीती रात सीमा वर्ती दो नाकों का ओचक निरक्षन किया इस दौरान उन्होंने SST और BST टीमों की कारवाही पर चर्चा की चुनाव आयूग ने श्री गांधी के अनुरोद पर उन्हें अब इस बारे में आज शाम तक जवाब देने को कहा है गौरतल भैकिश्री गांधी ने शेहडोल में अपने भाषन में कतित तोर पर कहा था कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के कारिकाल में एक ऐसा खानून बना है जिसमें आदिवासियों को गोली मानने की बात कही गई है यह समाचार आप आकाश्वानी भूपाल से सुन रहे हैं हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं यह समाचार बुलेटन यूट्यूब, ट्विटर और फेस्बुक पर AIR News भूपाल पेच पर सुने जा सकते हैं इसके लावा आप हमारी वेबसाइड newsonair.nic.in पर अत्वा AIR News एप पर भी समाचार सुन सकते हैं प्रदेश के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वियाल कांता राओ ने जिला निर्वाचन अधिकारियों को लोगसभा चुनाव में मतगर्णा की तैयारियों में पूरी पारदर्शिता बरतने के नरदेश दिये हैं शीराव कल भारत निर्वाचन आयोग के उपन निर्वाचन आयोगत सुधीप जैन के साथ प्रदेश के उन जिलों में चल रही मतगर्णा की तैयारियों की समिक्षा कर रहे थे जहां लोकसभा चुनाव का पहला और दूसरा चरण संपन हो चुका है इस मौके पर अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी संदीब यादब भी मौजूद थे मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने मतगर्णा की तैयारियों में भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशों का अक्षर शह पालन करने के निर्देश दिये उन्होंने कहा कि वीवी पैट मशीनों की परचियों की गणना के लिए गणना कर्मियों का अलग दल बनाए तथा उनके लिए अलग से प्रिसिक्षन आयू जित करें प्रते के जिला मुख्याले पर एक-एक आदर्श मदगर्णा कख्ष बनाए जहां नाकिबल गणना कर्मी बल की उम्मीदवार अत्वा उनके अभिकरता भी मदगर्णा के वैवारिक पहलियों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें शिकांताराव ने मदगर्णा स्थल तक स्ट्रॉंग रूम की सुरक्ष के बारे में भी सतरकता बरत ने और स्ट्रॉंग रूम के प्रोटोकॉल का हर हाल में पालन सुनिश्ट करने के निरदेश लिये श्रीकांतारावने कल कटनी में बनाए गए स्ट्रॉंग रूम का भी निरिक्षन किया उन्होंने सिवरी में भी मदगणना अस्थल का जायजा लिया प्रदेश के उच्षिश्य मंतरी जीतु पटवारी को आचार सहीता उनलंगन के एक मामले में इंदौर जिला निर्वाचन कारियाले ने क्लीन चट देते हुए अपनी रिपोर्ट निर्वाचन आयो को भेज दी है अपर कलेक्टर और शिकायश शाखा प्रभारी भव्या मित्यल के अनुसार कुछ दिन पहले शी पटवारी के खिलाफ आचार सहीता उनलंगन की एक शिकायत मिली थी शिकायत में एक वीडियो के माध्यम से पटवारी पर आरोप लगाया गया था कि उन्होंने कॉंग्रिस के इंदोर लोगसभा प्रत्याशी के पक्ष में मतदान करने की अपील करते हुए मतदाताओं को जिम के लिए 25 लाख रुपे के सामान देने का प्रलोभन दिया था अपर कलेक्टर के नुसार जाच में आरोप सही नहीं पाया गया है संगीत के शित्र में युवा प्रतिभाओं को खोचने और प्रोचसाहन के उदेश से आकाशवानी द्वारा अखिल भारतिय आकाशवानी संगीत प्रतियोगता का आयोजन किया जा रहा है प्रात्मे की चरण की प्रतियोगता आकाशवानी के भोपाल केंदर पर होगी प्रतियोगता में भाग लेने के लिए 7 जून तक आवेदन किये जा सकेंगे IPLA क्रिकेट के दूसरे कौलिफायर में आज डैली कैपिटल्स का मुकाबला चैन्नी सुपर किंग से होगा ये मैच विशाका पटनम में शाम साड़े साथ बजे से खेला जाएगा विशेता टीम रविवार को हैदराबाद में होने वाले फाइनल मैच में मुंबई इंडियन्स से भिड़ेगी जैपुर में महिला 2020 चैलेंज क्रिकेट टूनमेंड के तीसरे मैच में सुपर नुबाज ने जैमी बना रोडरिक के नाबाद 77 रन की बदौलत वैलो सठी को 12 रन से हरा दिया 143 रन के लक्ष के जवाब में वैलो सठी की शुरुवात अच्छी नहीं रही और उसकी दोनु सलामी बल्लेबाज हैली मैथ्यूज और शेफाली वर्मा पहले चार ओवर में ही पमेलियल लौट गाई प्रतियोगता में तीनो टी में वैलो सिटी, ट्रेल, ब्लीजर्स और सुपर नुवाज के दो दो अंके हैं हाला कि बहतर रन रेट की आधार पर सुपर नुवाज और वैलो सिटी फाइनल में पहुँच गए हैं फाइनल मैच कल खेला जाएगा अब कुछ समाचार संक्षेप में भिंड में आज अधिकारी कर्मचारियों की मतदाता जागरुकता दोड आयू जित की जा रही है इस दोड में आम लोग भी शामिल हो रहे हैं खनवा में आज से 14 मैं तक EVM मशीनों की कमिशनिंग सलिंग का कार्य इस्थानी जला सिक्षा एवं प्रसक्षन संस्थान डाइट में किया जाएगा और विदीशा जिले के आम खेडा सूखा की रहने वाली मुख वधर महिला को उसके घर पहुँचा दिया गया है महिला एक वश्च पूर्व खनवा में लापता मिली थी तब तक उसको महिला सुधार ग्रह में रखा गया था अंत में मुखी समाचार एक बार फिर लोग सभा चुनाव में देश के छटे और प्रदेश के तीसे चरण के प्रचार का आज आखरी दिन बारा महिको होगा मतदान प्रदेश में भोपाल, गौलियर, गुनासाहित आठ सीटो पर भाजपा कॉंग्रेस समित विभिन दल प्रचार में आज जोकेंगे ताकत प्रचासने किस्तर पर मतदान की तैयारियां पूरी, प्रदेश के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी आज भिंड और मुरेना में करेंगे समिक्षा और IPLA क्रिकेट के दूसरे कॉलिफायर में आज डैलीट कैपिटल्स का मुकाबला चन्नी सुपर किंग से होगा इसके साथ ही प्रदेशिक समाचार का ये बॉलिटिन समाब्ध हुआ नमस्कार